Hello everyone, BSc final year के पिछले वीडियो तक हमने मेजर इकोसिस्टम्स के अंतर्गत डेजर्ट इकोसिस्टम तक पढ़ा था। उससे आगे का भाग हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो पिछले वीडियो तक हमने डेजर्ट इकोसिस्टम तक पढ़ा था, जो कि टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के अंतर्गत आते हैं, जिसमें हमने तीन प्रकार पढ़े थे। पहला था फॉरेस्ट इकोसिस्टम, दूसरा था ग्रासलैंड और तीसरा था डेजर्ट इकोसिस्टम। अब बात करते हैं एक्वेटिक इकोसिस्टम या जलीय पारितंत्र के बारे में। An aquatic ecosystem is an ecosystem located in a body of water. तो एक जलीय पारितंत्र जो होता है, ये एक इस प्रकार का पारितंत्र है जो कि किसी जल के स्रोत में पाया जाता है। Communities of organisms that are dependent on each other and on their environment live in aquatic ecosystem. तो इसके अंतर्गत ऐसे कम्युनिटीज़ या समष्टियाँ आती है जीवों की जो कि डिपेंड होते हैं एक दूसरे के ऊपर और उनका जो एनवायरनमेंट है वो या पर्यावरण जो है ये किसी एक जलीय पारितंत्र के अंदर आते हैं। तो ये सभी जीव जो है वो जल के अंदर उपस्थित होते हैं। The two main types of ecosystems are marine ecosystem and fresh water ecosystem. तो जलीय पारितंत्र के अंतर्गत दो मुख्य प्रकार के जलीय पारितंत्र आते हैं। पहला आता है समुद्री पारितंत्र और दूसरा आता है स्वच्छ जलीय पारितंत्र। तो सबसे पहले हम बात करते हैं फ्रेश वाटर इकोसिस्टम या स्वच्छ जलीय पारितंत्र के बारे में। Fresh water ecosystems cover point eight zero percent of the earth surface. तो जो स्वच्छ जल के पारितंत्र होते हैं ये पृथ्वी की सतह के जीरो पॉइंट आठ जीरो प्रतिशत भाग जो है ये कवर करते हैं and inhabit zero point zero zero nine percent of its total water. और जो भी पृथ्वी पर उपस्थित जल है वो इनके अंदर पॉइंट जीरो जीरो नाइन परसेंट जो है इन फ्रेश वाटर इकोसिस्टम्स के अंदर पाया जाता है। They generate nearly three percent of its net primary production. और ये जो पारितंत्र होते हैं फ्रेश वाटर इकोसिस्टम के, ये लगभग तीस प्रति तीन प्रतिशत जो है ये इनकी नेट प्राथमिक जो उत्पादकता होती है इसके आसपास जो है ये अपनी उत्पादकता बनाते हैं। Fresh water ecosystem contain 41% of the world's known fish species. तो स्वच्छ जल के पारितंत्रों में लगभग 41% जो है वो विश्व में पाई जाने वाली सभी मछलियों की प्रजातियों की 41% प्रजातियाँ जो है वो स्वच्छ जल के पारितंत्रों में पाई जाती है।
There are three basic types of fresh water ecosystem. तो स्वच्छ जलीय पारितंत्रों के जो मुख्य हैं तीन प्रकार होते हैं। फर्स्ट आता है लेंटिक इकोसिस्टम। ये होता है स्लो मूविंग वाटर, यानी अत्यंत धीमे चलने वाला जो जल है वो जो बॉडीज़ होती है इस प्रकार की, वो लेंटिक के अंतर्गत आती है, including pools, ponds and lakes. तो झीलों, तालाबों और पुलों के अंदर जो उपस्थित वाटर होता है जो कि स्लो मूविंग होता है, इस प्रकार को हम लेंटिक एक्वेटिक इकोसिस्टम कहते हैं। दूसरा आता है लोटिक इकोसिस्टम। इसमें रैपिडली मूविंग वाटर होता है, यानी तेज़ी से बहने वाला जल इसके अंदर उपस्थित होता है। For example streams and rivers. तो जितने भी नदियां हैं और नाले हैं, जितने भी स्ट्रीम्स होते हैं, झरने होते हैं, ये सभी लोटिक इकोसिस्टम के अंतर्गत आते हैं। थर्ड आता है wetlands, areas where the soil is saturated और in inundated for at least part of the time. और ऐसे क्षेत्र जहाँ पर जो सॉइल है जिसमें जल की मात्रा जो है वो अधिक पाई जाती है, यानी जलाक्रांत मृदा जो है वहाँ पर होती है, तो इस प्रकार का जो पार्ट होता है अधिकांश इसका पार्ट, तो ये वेटलैंड्स कहलाते हैं। Lake ecosystem can be divided into zones. तो जो लेक इकोसिस्टम्स होते हैं उनको अलग अलग जोन में बांटा जाता है, जैसे pelagic zone, open offshore water, यानी जो खुला जो जल उपस्थित होता है लेक के अंदर, वो आता है पीलेजिक के अंदर। दूसरा आता है इसमें प्रोफंडल जोन, ये होता है लिटोरल जोन, यानी नियर शोर शैलो वाटर, यानी उतला हुआ जल जहाँ पर पाया जाता है तो किनारों के पास में, तो वहाँ पर प्रोफंडल जोन होता है या इसे लिटोरल जोन कहते हैं। इसके बाद आता है लेक इकोसिस्टम में riparian zone, the area of land bordering a body of water. तो इस प्रकार जो भूमि का जो सत, भूमि का जो एरिया होता है जो कि वाटर बॉडी को घेरे हुए रहता है उसके किनारों के पास में, उसे रिपेरियन जोन कहते हैं। Two important sub classes of lakes are ponds which typically are small lakes. तो मुख्य प्रकार के जो सब क्लास है इसकी लेक्स की, वो होते हैं पॉन्ड यानी तालाब, जो कि एक प्रकार से प्रारूपी छोटी झीलों के रूप में प्रदर्शित होते हैं। Many lakes gradually become enriched by nutrients. तो अनेक झीलों के अंदर धीरे धीरे इनमें न्यूट्रिएंट्स या पोषकों की मात्रा जो है बढ़ जाती है and fill in with organic sediments और इसके अंदर कार्बनिक जो अवसादी होते हैं, अवसाद, वो इसके अंदर जम जाते हैं। अ प्रोसेस कॉल्ड यूट्रोपिकेशन और इस प्रोसेस को या प्रक्रिया को यूट्रोपिकेशन या सुपोषण कहा जाता है। तो इसके कारण जो है किसी झील में या नदी के अंदर इनमें जो वाटर ठहरा हुआ जल होता है उनके अंदर ऑर्गेनिक सेडिमेंट जो होते हैं, कार्बनिक पदार्थ, वो अत्यधिक मात्रा में हो जाते हैं, इसलिए इसे सुपोषण या यूट्रोपिकेशन कहते हैं। Eutrophication is accelerated by human activity. ये जो सुपोषण की प्रक्रिया है ये मानव की गतिविधियों के द्वारा और अधिक बढ़ा दी जाती है, यानी ऑर्गेनिक सेडिमेंट जो है वो और अधिक मानव के द्वारा इनमें डाले जाते हैं। Within the water catchment areas of the lake, जो कि किसी झील के कैचमेंट एरिया यानी उसके आसपास जो एरिया होता है वहाँ पर जो है कार्बनिक पदार्थ अधिक डिस्पोज किए जाते हैं। तो इसलिए लेक या किसी झील के अंदर कार्बनिक पदार्थों की मात्रा जो है वो तेज़ी से बढ़ती है और ये जो एक्सीलरेशन है ये ह्यूमन एक्टिविटीज़ के कारण आता है। The major zones in river ecosystems are determined by the river beds gradient और by the velocity of current. तो जो मुख्य जोन या क्षेत्र होते हैं किसी नदी के इकोसिस्टम के अंदर, वो उसके रिवर बेड यानी नदी के तल के ग्रेडियंट के द्वारा या जल की जो बहने की जो वेलोसिटी या वेग होती है, तो जल धारा के वेग के कारण उनके अंदर जोन्स जो है वो डिवाइड हो जाते हैं। Faster moving turbulent water typically contains greater concentration of dissolved oxygen. तो जो तेज़ी से बहने वाला टर्बुलेंट वाटर यानी विक्षोभ उत्पन्न करने वाला जो जल होता है, इसमें सामान्य सामान्यतः अधिक मात्रा में घुले हुई ऑक्सीजन की सांद्रता पाई जाती है, विच सपोर्ट्स ग्रेटर बायोडाइवर्सिटी, और इसके कारण जो है अधिक बायोडाइवर्सिटी को ये ऑक्सीजन जो है अधिक मात्रा में सपोर्ट करती है than the slow moving water of pools. और जो कि धीरे बहने वाले जो जल होते हैं पूलों के अंदर, इनमें धीरे बहने वाला होता है तो उनमें डिजॉल्व ऑक्सीजन की मात्रा भी कम होती है, लेकिन इनमें तेज़ी से बहने वाले जल में अधिक ऑक्सीजन डिजॉल्व होता है, इसलिए इनकी डाइवर्सिटी जो है वो अधिक पाई जाती है फास्टर मूविंग वाटर के अंदर। तो बात करते हैं हम लेंटिक इकोसिस्टम की, यानी ठहरे हुए जल या धीरे चलने वाले जल के बारे में। इसमें आते हैं पॉन्ड्स, तो पॉन्ड इकोसिस्टम के बारे में पढ़ते हैं। These are specific type of fresh water ecosystem that are largely based on autotroph algae. तो ये जो विशेष प्रकार के स्वच्छ जलीय इकोसिस्टम होते हैं जो कि तालाब होते हैं, और ये अधिकांश जो है आधारित होते हैं स्वपोषी एल्गी जो होते हैं उनके ऊपर ये आधारित होता है, which provide the base trophic level. और ये एल्गी जो है इनके लिए एक आधारी पोषक स्तर का निर्माण करते हैं for all life in that area. और ये सभी जीवों के लिए जो है पोषण का कार्य ऑटोट्रॉप एल्गी करती है इसमें।
The largest predator in a pond ecosystem will normally be a fish. तो इसमें जो सबसे बड़े परभक्षी होते हैं जो पॉन्ड इकोसिस्टम में पाए जाते हैं तालाब में, इनमें सामान्यतः एक मछली जो है वो इसमें सबसे बड़ी प्रीडेटर होती है। And in between range smaller insect and micro organism और दूसरे जो है इसके अंदर छोटी छोटे जो इंसेक्ट या कीट होते हैं ये बीच में पाए जाते हैं और उसके बाद में माइक्रो ऑर्गेनिज्म या सूक्ष्म जीव इनके अंदर उपस्थित रहते हैं। It may have a scale of organism from small bacteria to big creatures like water snakes, beetles, water bugs, frogs, tadpoles and turtles. और इसके अंदर जो बड़े ऑर्गेनिजम्स होते हैं, छोटे से लेकर बड़े ऑर्गेनिज्म, तो बैक्टीरिया से लेके बड़े ऑर्गेनिज्म या प्राणियों तक हो सकते हैं। जैसे जल में पाए जाने वाले स्नेक्स हैं, बीटल्स हैं, वाटर बग्स हैं, मेंढक होते हैं, टेडपोल हैं और कछुए होते हैं। तो बड़े जो पॉन्ड होते हैं उनके अंदर इस प्रकार के बड़े जो उपभोक्ता है वो पाए जाते हैं। अब बात करते हैं abiotic components of pond ecosystem के बारे में। तो अजैविक कंपोनेंट कौन कौन से होते हैं तालाब के अंदर? The abiotic substances of pond ecosystem are formed as a result of mixture of some organic and inorganic materials. तो जो तालाब इकोसिस्टम के अंदर पाए जाने वाले अजैविक पदार्थ होते हैं, इनका निर्माण जो है मिक्सर यानी मिश्रण के द्वारा होता है, जो कि कुछ कार्बनिक तथा कुछ अकार्बनिक पदार्थ इनके अंदर पाए जाते हैं। The basic components are water. तो जो इनके मुख्य आधारिक कंपोनेंट्स हैं उनमें जल, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, कुछ इनमें लवण होते हैं और कैल्शियम तथा नाइट्रोजन, ये सभी जो है इनके अंदर एबायोटिक फैक्टर का कार्य करते हैं। Only a small amount of these elements are present in soluble state in pond water. तो ये जितने भी बायो एबायोटिक फैक्टर्स हैं, ये एलिमेंट्स जो है इनके अंदर घुली हुई अवस्था के अंदर बहुत ही कम मात्रा के अंदर या कम अमाउंट के अंदर जो है वो उपस्थित रहते हैं। But a large amount is held in reserved solid form in the bottom. लेकिन इनका जो बहुत ही बड़ा भाग होता है, जो कि ये सब्सटेंसेज हैं, इनका बहुत बड़ा भाग एक जो है वो स्टोर होता है या सुरक्षित रहता है इनके ताल तल के अंदर, यानी तालाब के नीचे तली में इस प्रकार के जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो सॉलिड फॉर्म के अंदर अधिक पाए जाते हैं, घुली हुई अवस्था में कम होते हैं। Sediments as well as within the organism. तो सेडिमेंट्स के रूप में, अवसाद के रूप में नीचे जमे हुए भी हो सकते हैं या ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी इस इस प्रकार के न्यूट्रिएंट्स जो है वो अधिक मात्रा में होते हैं। बाकी घुली हुई अवस्था में जो है बहुत ही कम मात्रा में ये न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं।
Various organisms get their nourishment from these abiotic substances. तो अनेक प्रकार के जीव जो होते हैं इनके अंदर उपस्थित, ये अपना पोषण इस, इन अजैविक पदार्थों के द्वारा ही प्राप्त करते हैं। The rate of release of reserve nutrients, तो जो रिजर्व न्यूट्रिएंट्स या जो स्टोर किए हुए पोषक पदार्थ होते हैं उनके, उनको रिलीज करने की जो दर है, the solar input and the cycle of temperature, day length and climatic condition regulate the function of ecosystem. तो इकोसिस्टम के जो कार्य हैं वो किन के द्वारा रेगुलेट होते हैं, वो होती है इनके रेट ऑफ रिलीज के ऊपर। फिर होता है सोलर इनपुट यानी सूर्य की ऊर्जा जो है कितनी इसमें आ रही है, और साइकिल का टेम्परेचर यानी वहाँ पर तापमान कितना है, दिन का जो है वो समय कितना है, दिन छोटे हैं या बड़े हैं, और दूसरी जो क्लाइमेटिक कंडीशन या वातावरणीय अवस्थाएँ होती है, ये सभी पॉन्ड इकोसिस्टम के कार्यों को रेगुलेट करते हैं, यानी ये कंट्रोल जो है इन सभी एबायोटिक फैक्टर्स के द्वारा होती है। इसके बाद हम बात करते हैं बायोटिक कंपोनेंट्स की, जो कि तालाब इकोसिस्टम में पाए जाते हैं। पहले आते हैं producers. The producers are two types, दो प्रकार के उत्पादक होते हैं। Larger rooted and floating vegetation, जो बड़े रूट वाले यानी बड़ी जड़ों वाले तैरने वाली वेजिटेशन होती है, यानी इस प्रकार के वहाँ पर वनस्पति पाई जाती है। टुगेदर टर्म्ड मैक्रोफाइट्स, और इन्हें जो है साथ में यानी सभी को सम्मिलित रूप से मैक्रोफाइट्स कहते हैं, यानी बड़े आकार के पादप। एंड फाइटोप्लैंक्टन्स, और फिर होते हैं दूसरे इसमें पादप प्लवक, विच आर माइक्रोस्कोपिक, जो कि आकार में बहुत ही छोटे होते हैं, सूक्ष्मदर्शी होते हैं, फ्लोटिंग एल्गी और तैरने वाली एल्गी। तो इसमें दो प्रकार के प्रोड्यूसर्स हो जाते हैं। पहले आ जाते हैं मैक्रोफाइट्स यानी बड़े आकार के लार्ज रूट वाले, और दूसरे आते हैं फाइटोप्लैंक्टन्स यानी पादप प्लवक, जो कि तैरती हुई अवस्था में पाए जाते हैं। Phytoplanktons are available up to the depth of water where light penetrates. तो ये जो फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं ये इनकी अधिक गहराई के पानी में भी ये उपस्थित होते हैं। जहाँ तक प्रकाश जाता है पानी के अंदर, वहाँ तक ये फाइटोप्लैंक्टन्स किसी तालाब में उपस्थित हो सकते हैं। अब आते हैं कंज्यूमर्स या उपभोक्ता। तो तालाब इकोसिस्टम में कौन-कौन से कंज्यूमर्स होते हैं? Consumers of pond ecosystem are heterotrophs. तो जो भी ये कंज्यूमर होते हैं ये विषमपोषी होते हैं, which depend on their nutrition on other organism, जो कि ये दूसरे जीवों के ऊपर अपने पोषण के लिए निर्भर रहते हैं। जू प्लैंक्टन्स फ्रॉम प्राइमरी कंज्यूमर्स, तो जू प्लैंक्टन्स होते हैं इनमें तो प्राइमरी कंज्यूमर्स के अंतर्गत आते हैं, तो प्राणी प्लवक इन्हें कहते हैं।
Include Branchius, Asplanchna, Lecane और ये सभी रोटिफर्स होते हैं। कोलोपस, डाइलेप्ट डिलेप्टस, साइक्लोप्स, स्टेनोसाइप्रिस जो कि ये क्रस्टेशियंस होते हैं, हु फीड ऑन फाइटोप्लैंक्टन। तो जितने भी इसमें जू प्लैंक्टन्स होते हैं, प्राणी प्लवक, वो सभी फाइटोप्लैंक्टन्स के ऊपर अपना भोजन जो है वो प्राप्त करते हैं, यानी पादप प्लवक को खाते हैं। Nektic animals like insect, beetles, fishes from secondary consumers as they feed on zooplanktons. तो इसमें द्वितीयक उपभोक्ता के रूप में नेक्टिक एनिमल्स यानी ऊपर तैरने वाले जो जंतु हैं उनमें कीट होते हैं, बीटल्स होते हैं, मछलियाँ होती है, ये सभी सेकेंडरी कंज्यूमर्स के अंतर्गत आते हैं जो कि जू प्लैंक्टन्स को खाते हैं। बेंथिक एनिमल्स जो होते हैं, तली में रहने वाले जंतु जैसे स्नेक्स, बिग फिशेस, बड़ी मछलियाँ, लिव ऑन नेक्टिक एनिमल्स। तो ये नेक्टिक एनिमल्स या ऊपर तैरने वाले जंतुओं को खाते हैं and are termed as tertiary consumer और इन्हें तृतीयक उपभोक्ता के रूप में जाना जाता है। इसके बाद आते हैं डीकम्पोजर्स या अपघटक। Most of decomposers of pond ecosystem are saprophyte. तो अधिकांश जितने भी डीकम्पोजर होते हैं जो पॉन्ड इकोसिस्टम में पाए जाते हैं वो सेप्रोफाइट्स या मृतोपजीवी होते हैं। But some parasites are also found, लेकिन इसमें कुछ परजीवी भी पाए जाते हैं। बैक्टीरिया इसमें होते हैं। फिर आते हैं फंजाई जैसे Aspergillus, Cladosporium, Rhizopus, Alternaria, Fusarium, Saprolegnia etcetera are decomposers. तो ये सभी इनके अंदर अपघटक का कार्य करते हैं। Generally the decomposers either live in the soil layer beneath water और इन द मड. तो अधिकांश जो डीकम्पोजर्स होते हैं ये जो सॉइल या मिट्टी होती है जो कि इसके अंदर तली के अंदर पाई जाती है या कीचड़ के अंदर ये उपस्थित होते हैं। They act on dead and decayed organic matter of plants and animals. तो ये जितने भी डीकम्पोजर होते हैं ये क्रिया करते हैं मरे हुए और सड़े हुए जितने भी कार्बनिक पदार्थ होते हैं जो कि प्लांट्स और एनिमल्स के होते हैं, and supply raw material to the producers. और ये इनको जटिल कार्बनिक पदार्थों से सरल पदार्थों में बदल कर ये कच्चा पदार्थ जो है ये प्रोड्यूसर्स यानी उत्पादकों को प्रदान करते हैं। In pond the larvae of insect consume autotrophs as food. तो जितने भी कीटों के लार्वा होते हैं वो स्वपोषियों को भोजन के रूप में प्राप्त करते हैं। So according to law of energy flow to the flow the larvae assimilate energy from autotrophs. तो एनर्जी फ्लो के या ऊर्जा प्रवाह के नियम के अनुसार जो लार्वा होते हैं ये ऑटोट्रॉप्स के द्वारा ऊर्जा को प्राप्त करते हैं। So larvae are primary consumers, तो इनमें लार्वा जो है प्राथमिक उपभोक्ता के रूप में होते हैं। These primary consumers are taken as food by prawns, small carnivore fishes etcetera. और ये जो प्राथमिक उपभोक्ता होते हैं ये भोजन के रूप में दूसरी जो मछलियाँ हैं जैसे झींगा है और दूसरी छोटी कार्निवोर फिशेज मांसभक्षी मछलियाँ हैं उनके द्वारा ये लार्वा खाए जाते हैं। इसलिए ये जो है इनके द्वारा लार्वा के द्वारा एनर्जी को कलेक्ट करते हैं। So therefore they are secondary consumers और इसलिए ये द्वितीयक उपभोक्ता होते हैं। Large fishes consume secondary consumers and are tertiary consumers. तो लार्ज फिशेज या बड़ी मछलियाँ जो होती है वो छोटी मछलियाँ या दूसरे फिशेज को खाती है, प्रॉन्स को खाती है, तो ये तृतीयक उपभोक्ता के रूप में पॉन्ड के अंदर उपस्थित रहती है। Thank you so much. इसके बाद का भाग हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे।